नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे ट्राइडेंट के स्टॉक के बारे में और मैं पूरे के पूरे टेक्सटाइल देखिएगा क्षेत्र की बात करूंगा, क्योंकि आपको पता है गवर्नमेंट का एक ही पूरा मोटिव है कि ग्रोथ मोमेंटम ना रुके। क्या ना रुके? ग्रोथ मोमेंटम, और सीधा सीधा अनएम्प्लॉयमेंट ना बढ़े। इन दोनों चीजों को रोकने के लिए उन्हें क्या करना पड़ेगा, ऐसे पर्टिकुलर सेक्टर को ज्यादा सपोर्ट करना पड़ेगा, ज्यादा देखेगा क्वेश्चन देना पड़ेगा जिनमें लेबर वर्क ज्यादा होता है। उनमें से एक सेक्टर है टेक्सटाइल सेक्टर। आपको पता है इंफ्रा पे तो वो लगातार वर्क कर ही रहे हैं, लेकिन यहाँ पे टेक्सटाइल पे भी देखिएगा काफी ज्यादा वो वर्क कर रहे हैं। तो बेसिक चीज क्या है कि लगातार टेक्सटाइल के लिए अच्छी सी अच्छी स्कीम्स आपको देखने को मिल रही हैं, ज्यादा से ज्यादा मॉनेटरी सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है, और जितना ज्यादा तरीके से आप इसको समझ लेंगे उतना ज्यादा अच्छा है अपकमिंग लॉन्ग टर्म स्टॉक्स के लिए। क्योंकि अगर आपने कुछ देखिएगा ट्राइडेंट या फिर अदर कोई भी पर्टिकुलर टेक्सटाइल का स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रखा है तो वो उसमें आपको कहां से बेनिफिट मिलेगा, कहां पे लॉन्ग टर्म व्यू बन रहा है, वो आप जान पाओगे। तो यहाँ पे देखिएगा पीयूष गोयल जी ने कहा है टेक्सटाइल इंडस्ट्री में देखिएगा न्यू मॉडल डेवलप करे जाएंगे, इंप्रूव करी जाएगी गिनिंग एफिशिएंसी को, गिनिंग एफिशिएंसी को इंप्रूव करने की बात कही है। और यहाँ पे पूरी तरीके से देखिएगा एक एक चीज उन्होंने बताई है। इंटरैक्टिव मीटिंग हुई थी with newly constituted textile advisory group के साथ, देखिएगा उसमें पूरी तरीके से textile value chain was represented in the consultation. Association में भी देखिएगा कई सारी बातें रखी गई और यहाँ पे धीरे धीरे करके उन्होंने अपनी बात भी रखी और किस तरीके से प्रोडक्टिविटी को बढ़ा के एक्सपोर्ट सेल को बढ़ाना है, किस तरीके से देखिएगा आप कॉस्ट को कम कर सकते हैं, इनपुट कॉस्ट को कैसे कम कर सकते हैं, वो सारी चीजें देखिएगा इन्होंने यहाँ पे बात करी हैं। आगे अगर आप देखेंगे तो कॉटन की क्रॉप के बारे में भी काफी बात हुई है। आपको भी पता है कॉटन कैंडी जो है इंटरनेशनल मार्केट में काफी ज्यादा महंगी हो गई है। जितना ज्यादा देखिए कॉटन महंगा होगा, यार्न महंगा होगा, आपको पता है उतना ही ज्यादा टेक्सटाइल की इनपुट कॉस्ट बढ़ती चली जाएगी। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से फोकस है, फोकस गोयल साहब का देखिएगा पूरी तरीके से फोकस है need for protecting cotton crop from pink bollworm attack. तो पूरी तरीके से देखिएगा कॉटन के प्रोडक्शन को बढ़ाने की बात हो रही है, क्योंकि कॉटन का प्रोडक्शन अगर बढ़ेगा तभी देखिएगा इनपुट कॉस्ट जो है वो डोमेस्टिक मार्केट में कम हो सकती है, तभी वो आपके इंटरनेशनल मार्केट में कम हो सकती है, तभी आप अच्छा एक्सपोर्ट करके कम दाम पे मार्केट में अच्छी वैल्यू पे बेच सकते हो। तो पूरी तरीके से वर्क किया जा रहा है कि कॉटन की जो क्रॉप है वो जो खराब होती है उसको किस तरीके से रोका जाए, किस तरीके से फोकस किया जाए कि वो क्रॉप खराब ना हो। क्योंकि जितना देखिएगा कॉटन वर्क बढ़ेगा, जितना टेक्सटाइल देखिएगा एक्सपोर्ट लेवल पे जाएगा, उतना ज्यादा लेबर वर्क की डिमांड होगी, और लेबर वर्क की डिमांड होगी तो ग्रोथ मोमेंटम बना रहेगा और क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट रेट पे भी काफी ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो यहां पर बहुत अच्छी तरीके से वर्किंग चल रही है, जो टेक्सटाइल के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है। इसके अलावा आपने देखा ट्राइडेंट के रिजल्ट आ चुके हैं मार्च देखिएगा क्वार्टर के, और उसमें देखिएगा इतने दिनों का एक्सपेक्टेशन था किस तरीके की मोमेंटम होगा, बट स्टिल जिस तरीके से महंगाई बढ़ी है उस हिसाब से बहुत सही रिजल्ट आए। क्या है, बहुत सही रिजल्ट आए हैं, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे पीबीटी की बात करें या फिर आप बात करें नेट प्रॉफिट की, ईपीएस की, इवन इन द सेल की डिमांड देखिएगा कम हुई है, मानते हैं सेल थोड़ा डाउन हुई है, लेकिन फिर भी इन्फ्लेशन को देखते हुए बहुत सटीक अच्छे रिजल्ट आए हैं। क्योंकि इस देखिएगा संकट के समय में लगातार वर्क करते रहना, छोटा कॉर्पोरेट होने के हिसाब से देखिएगा एक्सपीरियंस लेना इस हर्डल का, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे अगर आप देखेंगे अच्छी कंपनी हो गई है, सब कुछ इंप्रूव हो गया, फंडामेंटल इंप्रूव हो गए, 23% का आरओआई और आरओसी आपको देखने को मिला है, जो कि बहुत नॉमिनल है ट्राइडेंट जैसे स्टॉक के लिए। काफी अच्छी तरीके से बुक वैल्यू भी देखने को मिल रही है आपको, और आप देख सकते हो हाईएस्ट काफी देखिएगा नीचे पे है। तो आप ये समझ के रखना है कि जितने लोगों ने स्टॉक को होल्ड कर रखा है उनको लॉन्गर जाना है, 4-5 क्वार्टर के बाद की बात करनी है, अभी उससे पहले की कोई बात नहीं करनी है। स्टॉक में शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए कब मूवमेंट आएगा, तो अगर आप देखेंगे तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए देखिएगा जो मोमेंटम आएगा वो आएगा जब स्टॉक पहला तो 52 का लेवल तोड़े और दूसरा 56 का, तभी इसमें कोई नई चाल देखने को मिल सकती है। जब तक 52 56 के लेवल ब्रेकआउट नहीं होंगे तब तक नया चाल नहीं बनेगा, नया जो वर्किंग है वो नहीं बनेगी। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम की कमी पड़ रही है, स्टॉक मूवमेंट भी करता है बट आफ्टर दैट क्या होता है, वहां पे वॉल्यूम कम पड़ जाते हैं तो स्टॉक नीचे आ जाता है। तो आप समझ रहे होगे। तो जितने लोगों के पास स्टॉक है लॉन्गर टर्म के लिए जाइए, 4-5 क्वार्टर के बाद की बात करिए और काफी अच्छे देखिएगा रिफॉर्म्स होने हैं टेक्सटाइल में, सो, अ, गवर्नमेंट का लगातार सपोर्ट बना रहेगा, ये इंडस्ट्री भी काफी अच्छी तरीके से उभर के सामने आएगी आगे चल के। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.